आज की रेसिपी बिना धूप दिखाए फटाफट बनने वाला ये mirch ka achar. ये हरी मिर्च का अचार इतना ज़्यादा टेस्टी है कि टेबल पर रखा हो तो देखते ही भूख बढ़ जाएगी। और एक बार अगर किसी ने ये अचार खा लिया तो एक की जगह दो रोटियां खाओगे। फ्रेंड्स, हरी मिर्च के अचार को बनाने के लिए मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक देने वाली हूँ जिससे आपका अचार सालों साल तक भी ख़राब नहीं होगा। जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हो आप? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। Dagar Ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो डागर रसोई में आज मैं और आप मिलकर बनाने वाले हैं हरी मिर्च का अचार। तो चलिए दोस्तों, हरी मिर्च के अचार की रेसिपी शुरू करते हैं। हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर ये 700 ग्राम हरी मिर्च लिए हैं। हरी मिर्च को मैंने पहले पानी में अच्छे से धो लिया था, उसके बाद इन्हें एक कपड़े पर डालकर अच्छे से सुखा लिया था। आप इन्हें पंखे के नीचे या फिर कपड़े से अच्छे से पोंछ कर सुखा लें। इसके बाद फ्रेंड्स अब मैं आपको इन्हें काटने का तरीका बताती हूँ। सबसे पहले आप इनके डंठल को काट कर अलग कर दें, उसके बाद इन्हें बीच से काट लें। जो इसका डंठल होता है उससे फ्रेंड्स हरी मिर्च का अचार जल्दी ख़राब हो जाता है, इसलिए आप उसे काट कर अलग ही कर दें। और हरी मिर्च को काटने के लिए फ्रेंड्स या तो आप इसे बीच से, जैसे मैं काट रही हूँ बिल्कुल ऐसे काट कर अलग कर सकते हो, या फिर जैसे हम हरी मिर्च का, मोटी वाली हरी मिर्च का अचार डालते हैं जो उसमें चीरा लगाते हैं, आप उस तरीके से भी इन्हें काट सकते हो। जैसे भी आपको ठीक लगे आप इन्हें काट कर अलग कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर सभी हरी मिर्च को काट कर तैयार कर लिया है। अगर आपके हाथों में हरी मिर्च से जलन होती है तो आप या तो ग्लव्स पहनकर हरी मिर्च काटें या फिर आप हाथों में पहले थोड़ा ऑयल ग्रीस कर लें, तो आपके हाथों में जलन नहीं होगी। मिर्च को रख देते हैं अभी साइड में और इनके लिए एक मसाला तैयार करते हैं। उसके लिए फ्रेंड्स मैंने गैस पर एक तवा रखा है, इस पर मैंने पाँच चम्मच सौंफ डाली है और ये छोटी वाली सौंफ है, साथ में पाँच चम्मच ही राई के दाने डाले हैं। आपको यहाँ पर राई का ही यूज़ करना है, सरसों के दानों का यूज़ नहीं करना है। उसके साथ ही एक चम्मच मेथी दाना, साथ में एक चम्मच जीरा और एक चम्मच ही हम अजवाइन का यूज़ करेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, आप इसमें मेथी दाना ज़्यादा यूज़ ना करें। जब हम फ्राई मिर्च बनाते हैं तो हम उसमें ज़्यादा मेथी दाने का यूज़ कर सकते हैं, बट अगर हम अचार बना रहे हैं तो आप उसमें एक चम्मच इनफ होती है। मेथी दाना हम हरी मिर्च के अचार में सिर्फ फ्लेवर के लिए डाल रहे हैं, अगर आप ज़्यादा यूज़ करोगे तो फिर वो आपके अचार में कड़वाहट ला देगी। मसालों को फ्रेंड्स पाँच से छः सेकंड के लिए ड्राई रोस्ट करना है और तवा अपने ड्राई रोस्ट करो तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें और इन्हें हमें जलाना नहीं है, सिर्फ इन्हें हल्का सा रोस्ट करना है। जब इनमें से एक सौंधी सौंधी खुशबू आने लग जाए तब आप समझ जाना कि आपके मसाले रोस्ट हो चुके हैं। फ्रेंड्स मसालों में से बहुत सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है और ये ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। तो अब मैं इनको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ।
फ्रेंड्स, मसालों को रख देते हैं अभी साइड में। इसके बाद मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाई है, जिसमें मैं ले रही हूँ एक गिलास मस्टर्ड ऑयल। अगर मैं आपको इसे क्वांटिटी में बताऊं तो ये लगभग 250 ग्राम के करीब ऑयल है। और अगर आप एक किलो या फिर 700 ग्राम के करीब हरी मिर्च का अचार डाल रहे हो तो उसमें 250 ग्राम के करीब ऑयल, 250 से 300 ग्राम के करीब मस्टर्ड ऑयल इनफ रहेगा। जब तक फ्रेंड्स ऑयल गर्म होता है तब तक हम मसालों का पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। और मसालों का जो पाउडर बनाना है उसे हमें दरदरा रखना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो अब आप यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने मसालों का एक पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। ये दरदरा पाउडर है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑयल भी हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है। और ऑयल को गर्म होने के बाद अब हम इस स्टेज पर गैस का फ्लेम कर देंगे बिल्कुल ऑफ। गरम ऑयल में ही फ्रेंड्स हम उस मसाले को ऐड करेंगे जो हमने दरदरा पाउडर बनाकर तैयार किया था। और इसके साथ ही अब हम इसमें कुछ और मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच धनिया पाउडर, साथ में दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर फ्रेंड्स तीखी नहीं होती है, ये देगी मिर्च होती है और ये सिर्फ हम इसमें कलर उठाने के लिए डाल रहे हैं। इसके साथ ही हाफ चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच सफ़ेद नमक। अगर आप काला नमक भी यूज़ करना चाहते हो तो फिर आप एक एक चम्मच कर कर उसे डाल सकते हो, मतलब हाफ हाफ। नमक फ्रेंड्स आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इन मसालों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अब मैं इसमें एक चम्मच हींग का यूज़ कर रही हूँ, जिससे हमारे अचार का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। अब मैं फ्रेंड्स आपको वो सीक्रेट ट्रिक बताने वाली हूँ जिसकी मैं बात कर रही थी, वो है सिरका। आप इसमें नींबू की जगह पर सिरका का यूज़ करें, मतलब विनेगर का। मैं इसमें चार चम्मच विनेगर का यूज़ कर रही हूँ, जिससे आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अगर आप अचार में नींबू की जगह पर सिरका का यूज़ करते हो तो फिर आप उसे काफ़ी लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो। और फ्रेंड्स हमारे अचार को लंबे समय तक ख़राब होने से बचाने के लिए जो सेकंड सीक्रेट ट्रिक है वो है कि आपको गरम ऑयल के अंदर ही मिर्च को ऐड करना है और गरम ऑयल के अंदर ही सारे मसालों को ऐड करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सभी मिर्च को मसालों के अंदर ऐड कर दिया है। इसे हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। अगर आप फ्रेंड्स इस तरीके से मिर्च का अचार बनाते हो तो गारंटी से आप इसे सालों साल तक स्टोर कर सकते हो। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये अचार की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। मसालों के साथ फ्रेंड्स मिर्च को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक चम्मच कलौंजी का यूज़ करेंगे। इसे काला जीरा भी बोला जाता है। तो इसे आप सबसे लास्ट में ऐड करें और इसे भी आप इसमें अच्छे से मिक्स कर दें।
तो देखिए फ्रेंड्स, मिर्च का अचार हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप इसे अभी खाना चाहते हो तो इसे आप अब भी खाना शुरू कर सकते हो, लेकिन अगर चाहते हो कि भाई ये थोड़ा गल जाए तो फिर आप इसे दो दिन के लिए स्टोर कर दें और दो दिन बाद आप इसे खाना शुरू कर सकते हो। तो अब मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ, जिसमें इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद मैं इसे स्टोर करूँगी, तो वो मैं आपको आगे दिखाने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अचार को एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। देखकर ही मुंह में पानी आ गया होगा। ये अचार बना ही इतना टेस्टी है, यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये अचार बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और साथ ही इसे आप काफ़ी लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर अचार हमारा ठंडा भी हो चुका है और इसे हम स्टोर करते हैं। स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कंटेनर लिया है। आप कोई भी कंटेनर ले सकते हो, या तो वो कंटेनर प्लास्टिक का हो या फिर कांच का हो। स्टील के किसी भी कंटेनर में आपको अचार को स्टोर नहीं करना है, वरना अचार ख़राब हो जाएगा। और जो भी आप कंटेनर ले रहे हो वो बिल्कुल एकदम क्लीन हो। जिसमें भी फ्रेंड्स आप अचार को स्टोर कर रहे हो उसमें पानी बिल्कुल ना हो, वो वो बिल्कुल भी गीला ना हो। और जिस प्लेट में आप निकाल रहे हो वो भी बिल्कुल सूखी हो, उसमें भी पानी ना हो। और फ्रेंड्स, आप कोई भी अचार बना रहे हो, चाहे वो नींबू का हो, आम का हो, मिर्च का हो, कोई भी अचार हो, आप उसमें चम्मच ना डालें। स्टील की चम्मच तो बिल्कुल ना डालें, उससे अचार ख़राब हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अचार को मैंने एक डब्बे में स्टोर कर लिया है। अब इसे आपको ना ही तो धूप में रखने की ज़रूरत है, ना ही पंखे की हवा में। बस आप इसका, इसको बंद करके और इसे एक दो बार दिन में हिला दिया करें। वो भी सिर्फ आपको एक दो दिन के लिए ही करना है। एक दो दिन बाद ही आपका अचार बिल्कुल तैयार हो जाएगा। वैसे ये अभी भी खाने के लिए रेडी है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये थोड़ा गल जाए तो फिर आप एक दो दिन वेट कर लें, उसके बाद आप इसे खाना शुरू कर सकते हो। आपको आज की ये mirch achar recipe कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करने में कोई कंजूसी ना बरतें। साथ ही वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ मैं लेती हूँ आपसे विदा और मिलती हूँ एक और नई रेसिपी वीडियो के साथ में। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और इस अचार रेसिपी को एंजॉय करें।